जैस्त्री कृष्णा मेरी यूटूब फैमली तो फ्रेंट्स नवरात्रे चल रहे हैं इस टाइम पे तो फलाहर के लिए कुछ न कुछ अलग डिफरेंट चाहिए तो आज मैंने बिल्कुल अलग तरीके से बनाये फलाहरी आलू बहुत ही टेश्टी बनते हैं और बहुत ही जल्दी से बनकर तयार हो जाते हैं जब समय बिल्कुल ना हो और अच्छे से कुछ खाने का मन कर रहा हो चटपटा तो इस रेसिपी को जरू ट्राइ कीजिएगा तो देखते हैं इने मैंने कैसे बनाया है तो देखिए इसके लिए मैंने तीन बॉय लालू लिये हैं और ठंडा होने के बाद इनका छिलका हटा के इस तरह से तरह से तरह मोटे पीस में कट कर लिया है थोड़ा सा हरा धनिया लिया है आदा कप मूफली के दाने लिये हैं एक चमच मैंने सफेद तिल लिये हैं और एक चमच जीरा लिया है एक चमच इग्रेट अध्रक है और तीन से चार हरी मिर्च लियें बारी कटी हुई अगर तीक ही हो तो आप कम ले लेजिएगा और देखिए सारी सामिक्री मैंने इखटी कर लिया तो आईए अब इन्हें बनाना शुरू करते हैं तो वीडियो को लाश्ट तक देखिएगा तभी आपकी समझ में आने वाले हैं और किस तरह से ये बनाए जाते हैं तो देखिएगा इसमें आप मैंने डाला है डेड़ चमच देसी घी कडाई गरम हो गई में डेटा है घी को अच्चे से मैल्ट होने देते हैं देखिए आप सबसे पहले मैं इसमें डालूँगी जीरा गैस के फिलेम रखिए लो क्योंकि जीरा हमारा जलना नहीं सिर्फ चटकना चाहिए और इसका कलर भी इतना चैंज नहीं होना चाहिए क्योंकि इसके साथ मसालिय को भूनना है तो यह खुद ही एकदम से गोल्डन हो जाए गा तो अब में जीरा जीरा अच्छीस अरफित फिल्फ वी डूल्श को अब यह पराशना है तो आसे कम थीख हैं DO मैं शयुद्फित जादा ले लिया औरा आपकी मिर्श जाद तीख है जादा शाथिक ऑन यह तो आप काली मिर्श को भी इसमें डाल सकते हैं तो देखी मिर्चे अभी अच्छे से चटक गई हैं तो अब इसमें डाल दूंगे मुफली के दाने क्यों कच्छी मुफली के दाने तो इसकी साथ में यह ड्राइ रोस्ट हो जाएंगे तो इस तरह से चला के से इन्हें भी अच्छे चटका लेते हैं दो मिर्टिशन चलाएगा बहुत अच्छे से चटक जाएगा और फ्रेंट्स वही छोटी रिक्वेश्ट अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर लीजिएगा बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा जो आने वाली वीडियो नोटिपिकेशन है वो आप तक पहुंच सकें तो देखिए मुखली के दाने हमारी चटक गए है अब इसमें जो सफेद तिल है वो डाल दिये हैं अब ज्यादा टाइम नहीं लगएगा अब इसके बाद में जो अद्रा के ग्रेटिट वो डाल दिया है और अच्छे से इन्हें एक मिनट चला लेत अब जो हमारे आलू है वो इसमें एड़ करेंगे जो देखिए इनमें आप हम आलू को डाल देते हैं क्योंकि भीस्तों हुमारा टेस्ट कमेंट आते हैं कहते हैं कि जब बद में इतना ही खाना आ तो न गबढेने की किसी पर भूखा रहा जाता है किसी पर नहीं रहा जाता है तो अपने ब्रत को जारी रखने के लिए कुछ नो कुछ खाना तो पड़ता ही है तो इसलिए इसे आसान सी रेसिपी ज़्यादा अलका-फुलका बनाके खा सकते हैं और हमाई सरीर को एनरजी मिलती रहे तो जब स्वाद गणू सार नमक डाल दिया और बारिक कटा हुआ डाल दिया इसी के उपर धनिया तो देखिए बहुत ही टेस्टी आलू बन गए है हमारे और इनके लिए अच्छे से दो से तीन मिनट अब हमेने फ्राई करेंगे जब तक इनका अच्छे से कलर चेंज नहीं हो अब शुमाले आहित से लिए बहुत ही टेस्टी लकिГरेंगे आप इननने हरी चटनी के साथ और ब्रतवाय जो गए गःतनी ती ड़त लगते है एक्दम से पेट भर जायेगा और देखिया हमने यस तरह से सबको बहुत अच्छी से फ्राई कर लिया है अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सस्क्राइब करना विल्कुल भी मत भूलिएगा वीडियो को लाइक कीजिएगा जो आप भी ऐसी गाउं की देशी रेसिपी ट्राइ कर सको बहुत ही आसान सिर्फ कम इंग्रीडियन के साथ तो आलू हमारे बन कर तयार हो गए है बिल्कुल अच्छे से क्रस्पी क्रंची हमारे आलू बने हैं तो देखे इने एक प्लेट में सर्व कर लेते हैं तो देखे इस तरह से हमारे आलू एक एक फीस अलग है आलू का बहुत ही टेश्टी और क्रंची आलू बने हैं तो आप भी बनाईए खाई अपनी फैमिली मेंबर के साथ सेर कीजिए का बच्चे बड़े सभी को बहुत पसंद आने वाले हैं ग्रीन चटनी और मतलब दही के साथ खाईए बहुत ही स्वाधिश्टा राधिरा